आज कोई बहतरीन युनिवर्सिटीज की बात करें, तो दिमाग में आते हैं आक्सवर्ड, ये और केम्रिज जैसे नाओ लेकिन एक कमाल की बात बताँ करीब 1500 साल पहले कहानी कुछ और ही थी क्यूंकि तब भारत में थी एक ऐसी युनिवर्सिटी जो आज दुनिया की सबसे पुरानी युनिवर्सिटीज में से एक है नालंदा नालंदा शब्द तीन शब्दों से बना है ना प्लस आलम प्लस दा इसका मतलब है एक ऐसा उपहार जिसकी कोई सीमाना हो कि वाकई जैसा नाम वैसा का इस युनिवर्सिटी में ज्यान का भंडार था यहां सिर्व धार में ग्रंथ ही नहीं बलकि लिट्रिचर फियॉलिची लॉचिक मेडिसिन और फिलोसिफी जैसे कई सब्चेक्ट्स पढ़ाए जाते थे और तो और हर सब्चेक्ट का भर पूर ज्यान देने के लिए बनाई गई थी नौ मंजला लाइब त्रुट्रिच जिसमें लाक दो लाक नहीं नब्बे लाक से भी ज्यादा बुक्स और कि ये युनिवर्सिटी 700 साल तक दुन्या को सीख देदी रही लेकिन नालंदा ने कई बार हमलों की मार को भी जेला आखिरकार बारहवी शतावदी में एक हमले में बख्तियार खिलजी ने नालंदा को जला दिया और माना जाता है कि इसकी लाइब्ररी तीन महीने तक जलती रही और ग्यान का वो खजाना जो संभाल कर रखा गया था दुए में खो गया उस वक्त जब नालंदा कई बुलंदियों को छू रही थी वो एक महा विहार यानि विशाल बौध मठ का हिस्सा थी जिसके खंडहर आज भी 57 एकर में फैली इस साइट में नजर आते हैं कुछ रिकॉर्ड्स के मुताबिक नालंदा दरसल आम के बगीचे पर बनी थी जिसे 500 व्यापारियों ने गौतम बुद्ध को तुफ़े में दिया पर आखियालोजी के हिसाब से नालंदा को 5th century BC में गुप्तकाल में बनाया गया था उसके बाद गुप्तकाल में इस जगर का और डिवेलपमेंट हुआ और ये एक विहार से साथवी शताप्दी तक महा विहार बन चुका थी अलग-अलग दोर में यहां कई महान टीचर्स ने पढ़ाया जैसे नाकरजुना, बुद्धपालिता, शांत रक्षिता और आर्यदेव और जानते हैं स्ट्यूडेंस काँ थे? चाइनीज प्रावला ह्योंग सांग जैसे कई लोग जो दुनिया भर से यहां खिंचे चले आते थे यहां पर पूरे विश्व से चीन से, म्यानमार से, श्री लंका से अनेक प्रांतों के लोग इस जगा पर शिक्षा ग्रहंट करने के लिए आया करते थे इस महा विहार में लेकिन इस सब के बावजूद नालंदा वक्त की मार को नहीं झेल पाई इसलिए डॉक्टर अब्दुल कलाम की पहल से नालंदा ने एक मौडर्न इंटरनाशनल युनिवरसिटी की रूप में फिर से जन्म लिया नालंदा जैसी युनिवरसिटी इस बात का सुबूत है कि भारत का ग्यान सदियों से दुनिया को रौशन कर रहा है हम उमीद करते हैं कि वाक्त एक बार फिर करवट लेगा और बहतरीन एजुकेशन की तलाश करता हर इंसान कहेगा इट हापन्स ओनली इन इंडिया